सुषमा अपनी बेटी को रात घर के दरवाजे पर देखकर डर जाती है और अपनी बेटी से पूछती है कि क्या बात है, ऐसी हालात में तुम इतनी रात को आई हो, किसके साथ आई हो, गाड़ी में और भी कोई है या अकेली ही आई हो? अचानक से इतने सारे सवाल सुषमा ने अपनी बेटी के सामने रख दिए। पिंकी कहती है, माँ मेरे ससुराल वालों ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। सुषमा बोली, बाहर निकाल दिया? क्या मतलब है तुम्हें बाहर निकाल दिया? क्यों निकाल दिया तुम्हें बाहर? उनकी इतनी हिम्मत कि मेरी बेटी को बाहर निकाल दें? ऐसा भी क्या हो गया जो तुम्हारी ससुराल वालों ने इतना बड़ा कदम उठा लिया? सुषमा अपनी बेटी को संभालती है और उसे बैठाकर उसकी सास रीना को फोन लगाती है और बस शुरू हो जाती है। समधन जी, आपकी हिम्मत कैसे हो गई मेरी बेटी को इतनी रात घर से बाहर निकालने की? आप तो बहुत ही शरीफ थी, दुनिया में शराफत का नकाब पहने बैठी हुई हैं। मुझे तो पहले ही आप पर शक था और आज आपने दिखा भी दिया, अपनी बहू को रात में अपने घर से बाहर निकाल दिया। सुषमा जी बेटी के ससुराल वालों पर गुस्सा किए जा रही थी। पिंकी की सास कहती है, जवान संभाल कर बात करिए सुषमा जी, यह तो आपकी अकड़ है ना, इसे अपने पास ही रखिए और अपनी बेटी को भी अपने पास रखिए। ऐसी लड़कियां बहुत देखी हैं हमने। जैसे ही पिंकी की माँ ने यह बात सुनी कि ऐसी लड़कियां बहुत देखी हैं हमने, उनका तो पारा ही हाई हो गया। बहन जी सोच समझकर बात करिए, आप मेरी बेटी के बारे में बात कर रही हैं। मुंह मांगा दहेज दिया था हमने आपको, कमी क्या रह गई वह भी बता दिया होता तो उसे भी पूरा कर देती, लेकिन आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को जलील करके घर से बाहर निकालने की। देखिए सुषमा जी, यह जो पैसे की गर्मी है ना, इसे तो आप अपने पास ही रखिए। पैसा तो हाथ की मैल है, आज है कल नहीं। और रही बात दहेज की, अरे हमने तो आपसे दहेज मांगा ही नहीं था, आपके घमंड ने आगे बढ़कर दहेज दिया था, इसलिए यह दहेज की गर्मी हमारे यहाँ तो निकालना मत। और रही बात आपकी बेटी की, तो पिंकी जब तक खाना बनाना नहीं सीखेगी वह मेरे घर वापस नहीं आएगी। जिस घमंड के साथ आपने अपनी बेटी को विदा किया था, उसे घमंड ने मेरे घर को आज बर्बादी के रास्ते पर लाकर खड़ा कर दिया है। मैंने शुरू शुरू में सोचा था कि बच्ची है, ना समझ है, धीरे धीरे खुद ही समझ जाएगी, लेकिन आपकी बेटी के अंदर तो आपसे भी ज्यादा घमंड है। जबकि दहेज के सारे पैसे उसके नाम हमने जमा किए हैं, एक भी पैसे को आज तक हमने छुआ नहीं है, दहेज मांगा भी नहीं है। फिर हम आपका घमंड और आपकी अकड़ किस बात की बर्दाश्त करें?
मुझे मेरे घर के लिए बहू चाहिए थी, पैसों के लिबास में लिपटी हुई घमंडी लड़की नहीं। कहते हुए पिंकी की सास ने फोन काट दिया। सुषमा जी हैरानी से फोन को देखे जा रही थी। उन्होंने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि उनकी बेटी की ससुराल में ऐसी दुर्गति होगी। क्या क्या सपने थे, इकलौती बेटी थी, कोई भी कमी नहीं छोड़ी थी उसकी शादी में। यहाँ तक कि उन्होंने तो लड़के वालों को खुली चुनौती भी दे दी थी कि साफ साफ बोल दीजिए क्या क्या चाहिए दहेज में, मुंह मांगा दहेज मिलेगा। लेकिन शर्त एक ही थी कि उनकी बेटी खाना नहीं बनाएगी। इसी शर्त के चलते अपनी बेटी की शादी उन्होंने की थी और आज अचानक से अपनी बेटी के ऐसे हालात देखकर सुषमा जी की आंखों में आंसू आ गए थे। सुषमा अपने पति के पास जाती है और उनसे कहती है कि आप पिंकी की सास से बात करिए, वह तो अब बात नहीं करेगी। तो चंद्र प्रकाश फोन लगाते हैं अपनी बेटी के ससुराल में और पिंकी की सास से बात करते हैं। वह बड़े अच्छे लहजे के साथ उनसे बात कर रही थी। यह देखकर चंद्र प्रकाश के होश उड़ जाते हैं कि जिस तरह से वह उनकी पत्नी से बात कर रही थी उसके बिल्कुल विपरीत उनसे बात कर रही है। लेकिन चंद्र प्रकाश ने जब पूछा, बहन जी ऐसी क्या गलती हो गई मेरी बेटी से जो आपने उसे मायके भेज दिया? देखिए भाई साहब, आप खुद सोचिए, जिस घर की बहू के मन में पैसों का घमंड आ जाए, दहेज का अभिमान आ जाए, वह दिन भर अपने कमरे में मोबाइल लेकर पड़ी रहे, वह घर कैसे आबाद रहेगा, कैसे वह घर चल पाएगा? आप एक बार मेरी स्थिति के बारे में सोचकर तो देखें। हमने पिंकी को बहुत समझाने की कोशिश की, बहुत समझाया कि पैसा हाथ का मैल है, लेकिन वह अपनी माँ पर गई है, पैसों का घमंड छोड़ने का नाम नहीं ले रही है। आप यह बताओ कि क्या पैसा बैठे बैठे उसे खाने को देगा? वह घर की बहू है, अगर वह रसोई घर नहीं संभालेगी तो कौन संभालेगा? क्या जिन लोगों के पास बहुत ज्यादा पैसा है वह खाना नहीं बनाते हैं या वह खाना खाते नहीं हैं? जैसे भी हर काम के लिए तो नौकरानी लगाई हुई है, बस एक खाना ही तो बनाना है, वो भी उससे नहीं होता। अरे वैसे भी एक और बात बताओ, पूरी जिंदगी दहेज का घमंड तो नहीं सहा जा सकता। मैंने आपसे दहेज मांगा ही नहीं था, आपकी पत्नी ने सामने से चलकर दहेज दिया था। खुद अपने मुंह से बोली, हमने तो नाम भी नहीं लिया था दहेज का, और वैसे भी दहेज के पैसे हमने आपकी बेटी पिंकी के नाम ही जमा करवा रखे हैं, हमने उनमें से एक भी रुपया आज तक छुआ नहीं है, तो फिर हम घमंड किस बात का बर्दाश्त करें?
पिंकी की सास की बातें सुनकर चंद्र प्रकाश जी शांत रहे। बात तो सही कह रही है पिंकी की सास। पास खड़ी सुषमा जी को पिंकी की सास की बातें रास नहीं आ रही थी। वह उनकी बातें सुनकर मुंह बनाए जा रही थी और बीच में ही बोल पड़ती है कि मैंने शर्त रखी थी, मेरी बेटी खाना नहीं बनाएगी, इसी शर्त पर शादी हुई थी। पिंकी की सास कहती है, भाई साहब आप मुझे एक बात बताइए, क्या मेरी बहू घर से जब जाएगी तो क्या मेरी बेइज्जती नहीं होगी? समाज में क्या लोग मुझसे ये नहीं पूछेंगे कि बहू ऐसे अचानक से मायके में क्यों जाकर बैठ गई? हमारी इज्जत नहीं जाएगी क्या? हमें भी इसी समाज में रहना है, हमें भी समाज को मुंह दिखाना होता है, जवाब देना होता है। लोग पूछेंगे तो क्या जवाब देंगे? लेकिन आप ही बताओ, आखिर हम बहू के सारे नखरे कब तक बर्दाश्त करें? कोई बहुत बड़ा परिवार भी तो नहीं है, चार लोगों का परिवार है, उनका भी खाना बहू नहीं बना सकती है। अरे खाना बनाना तो दूर की बात है चंद्र प्रकाश जी, वह तो बना बनाया खाना भी परोसने को तैयार नहीं है। एक काम नहीं करती है, सारा दिन अपने कमरे में बंद या तो टीवी देखती है या मोबाइल चलाती है, बस यही काम रह गया है। आप बताओ मैं कब तक बर्दाश्त करती रहूं? चंद्र प्रकाश जी आप अपनी पत्नी को भी समझा दीजिए। शादी के वक्त भी मैंने उनकी हाँ में हाँ नहीं मिलाई थी, क्योंकि उनकी बात करने का जो तरीका था, उनका घमंड साफ-साफ उनकी बातों से झलक रहा था। ना मैं दहेज मांगा था और ना ही मैंने यह बोला था कि बहू खाना नहीं बनाएगी। लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते थे, इसलिए मैंने शादी के लिए हाँ कर दी थी। रही बात खाने की, तो वह तो उसे बनाना ही पड़ेगा। अगर वह चाहती है दोबारा ससुराल में वापस आना तो उसे खाना बनाना पड़ेगा। यह बात आप गांठ बांध लीजिए। एक आम इंसान की जिंदगी जीनी ही पड़ेगी, परिवार में मिलजुल कर रहना पड़ेगा, तब तो मैं उसे इस घर में दोबारा आने दूंगी। नहीं तो आपकी पत्नी के पास बहुत पैसे हैं, वह अपनी बेटी की पूरी जिंदगी संवार सकती है, कहीं और शादी कर देगी अपनी बेटी की। मैं अपने बेटे को समझा लूंगी। कहते हुए उन्होंने दोबारा फोन काट दिया। फोन काटते ही चंद्र प्रकाश जी फोन पटक कर सुषमा के ऊपर बरस पड़े। चाहती क्या हो भाग्यवान तुम, ना समझ औरत, तेरे चक्कर में बेटी का घर बर्बाद हो जाएगा, समाज में इज्जत खराब हो जाएगी। तुम कौन से पैसे का घमंड दिखा रही हो? तुमने तो आज तक एक रुपया भी नहीं कमाया, मेरे खून पसीने की कमाई है। और खबरदार आगे से जो कभी मेरे पैसे को आज के बाद हाथ भी लगाया तो, और अपना कहने की तो भूल भी मत करना।
आज के बाद तुम्हारी सारी सुख सुविधाएं खत्म। हर चीज के लिए मैंने इतनी छूट दे रखी है कि तुम तो सर पर चढ़कर नाचने लग गई हो। कल से इस घर में भी एक काम वाली भी नहीं आएगी, तुम ही घर के सारे काम करोगी। झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े सब कुछ तुम अकेले करोगी, जैसे एक आम घर की औरत करती है। तुम इस लायक हो ही नहीं कि तुम्हें सुख सुविधा दे सके। कहते हुए चंद्र प्रकाश ने अगले ही दिन सारे नौकरों की छुट्टी कर दी। अब ना खाना बनाने वाली आती थी, ना ही साफ सफाई करने वाली आई थी। सुबह से दोपहर हो गई, सुषमा को भूख लगने लगी थी। सुबह से खाली पेट थी, ना कुछ खाया था और ना ही पिंकी ने कुछ खाया था। सुषमा चंद्र प्रकाश के पास जाती है और कहती है, जी सुनिए, कम से कम खाना बनाने वाली को तो बुला दो, बेटी को भूख लगी है, वह क्या खाएगी। बेचारी सुषमा की बातें सुनकर चंद्र प्रकाश जी कुछ सोचते हुए कहते हैं, अच्छा भूख लगी है, एक काम करो, तुम दोनों माँ बेटी जाकर टेबल पर बैठो, मैं तुम दोनों के लिए खाना लेकर आता हूँ। इतना सुनते ही सुषमा जी खुश हो गई कि चंद्र प्रकाश जी बाहर से कुछ खाने का मंगवा रहे हैं। लेकिन चंद्र प्रकाश जी दो थाली में नोटों की गड्डियां रखकर सुषमा और पिंकी के आगे रखते हुए बोले, लो खा लो और जी भर के खाना खाना। प्लेट में खाने की जगह पैसे देखकर सुषमा बोली, यह क्या तरीका है, पैसा भी कोई खाने की चीज होती है? चंद्र प्रकाश कहते हैं, हाँ बिल्कुल, पैसे से तो तुम कुछ भी कर सकती हो, तो पैसे को ही क्यों नहीं खा सकती हो, खा लो। सुषमा कहती है, आपका दिमाग तो सही है, पैसा कोई खाने की चीज है क्या जो खा ले, यह तो मुझे पता ही नहीं था। चंद्र प्रकाश जी कहते हैं, मुझे तो लगा था कि पैसा खाकर भी जिया जा सकता है। अगर तुम्हें खाना खाना है तो खाना बनाना भी पड़ेगा और उसके लिए तुम्हें किचन में जाना पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है जिनके पास बहुत ज्यादा पैसा होता है वह खाना बनाते ही नहीं हैं। तो जब तुम खाना नहीं बनाओगी तो खाओगी क्या, पैसा ही खाओगी ना। चंद्र प्रकाश जी कहकर हंस देते हैं। अब सुषमा जी समझ गई थी कि चंद्र प्रकाश यह सब जान पूछकर कर रहे हैं, उन्हें तंग करने के लिए। सुषमा को भूख लगी थी, खुद का खाने का तो नहीं, लेकिन बेटी के लिए सुषमा परेशान हो गई थी। उसकी एक न चली तो वह हार कर मजबूरी में किचन में गई। जाने आज कितने सालों के बाद सुषमा ने रसोई घर में कदम रखा था। कुछ समझ में नहीं आया कि क्या बनाए। आज तक तो जो बना बनाया मिलता था वही खा लेती थी। बड़ी मुश्किल से दाल चावल बनाए, खुद खाया, पति और बेटी को भी खिलाया। अब शाम की चिंता भी होने लगी थी। सुषमा जी एक बात तो अच्छी तरह से समझ गई थी कि अब इस घर में खाना बनाने वाली तो आने से रही, इसलिए अगर खाना बनाना है तो खाने को बनाना भी पड़ेगा। पैसा रुपया एक तरफ, लेकिन खाना एक तरफ। जीने के लिए पैसे से ज्यादा खाने की जरूरत है।
इधर चंद्र प्रकाश जी पिंकी के साथ बातें करते हैं और समझाते हैं घर परिवार के बारे में। फिर उसकी सास को फोन करके उन्हें कहते हैं कि मेरी बेटी को मैं समझा बुझा कर भेज देता हूँ, वह समझ जाएगी, थोड़ी नादान है, प्यार मोहब्बत से काम लीजिए, अपनी ही बेटी समझकर माफ कर दीजिए, वह आगे से ऐसा नहीं करेगी। चंद्र प्रकाश जी पिंकी को समझाते हैं और समझा बुझाकर उसे उसके ससुराल वापस भेज देते हैं। सुषमा अपनी बेटी को भेजना तो नहीं चाहती थी, लेकिन वह अपने पति के सामने मजबूर थी और अपनी बेटी को उसे ससुराल भेजना ही पड़ा। पिंकी की सास ने उसे दो तीन दिन तो कुछ भी नहीं कहा, लेकिन पिंकी का वही रवैया अपनी ससुराल में अभी भी था। उसके रवैये में कोई बदलाव नहीं आया था, बल्कि अब उसके अंदर यह घमंड आ गया था कि आखिरकार उसकी सास ने ही उसे वापस बुलाया है, तो अब वह खाना बनाने से रही। लेकिन पिंकी शायद यह भूल गई थी कि सास तो सास ही होती है। जैसे ही पिंकी की सास को लगा पिंकी इन सब से सुधरने वाली नहीं है, उन्होंने अगले ही दिन घर के सारे नौकरों की छुट्टी कर दी। खाना बनाने वाली से लेकर साफ सफाई, झाड़ू पोछा करने वाली सब महिलाओं को उन्होंने नौकरी से निकाल दिया और साफ साफ पिंकी से कह दिया, बहू तुम्हारी माँ ने दहेज इस शर्त पर दिया था ना कि तुम खाना नहीं बनाओगी, तो ठीक है तुम खाना मत बनाओ, लेकिन घर के बाकी सारे काम तुम्हें ही करने हैं, तभी तुम्हें खाना मिलेगा। झाड़ू पोछा, साफ सफाई, कपड़ों की धुलाई, घर का सारा काम तुम अकेली करोगी, खाना मैं बना कर दूंगी तुम्हें। यह सब सुनकर पिंकी के होश उड़ गए। अब ना चाहते हुए भी पिंकी को सारे घर का काम करना पड़ता था। सब एक तरफ हो गए थे और पिंकी अकेली रह गई थी। घर का सारा काम निपटाते निपटाते पिंकी के हालात खराब हो जाते हैं। जब वह घर सारे काम कर लेती थी तब उसकी सास उसे खाना देती थी। आज पिंकी की अकल ठिकाने लग गई थी कि अच्छा होता वह खाना बना लेती तो बाकी के यह सारे काम तो नहीं करने पड़ते। एक दिन वह अपनी माँ को फोन लगाती है और रोते हुए सारा हाल बयां करती है। उसकी माँ भी उधर रो रही थी कि उसके पापा भी अब उनकी एक नहीं सुनते हैं और घर का सारा काम अकेले करते करते वह परेशान हो गई है। दोनों माँ बेटी एक दूसरे के साथ अपना दुख बांट रही थी। सुषमा जी अब पिंकी को कहती हैं, इससे तो अच्छा होता बेटा कि तुम खाना ही बना लेती, बाकी के घर के सारे काम नौकर कर देते, कम से कम खाना बनाने में इतनी मेहनत तो नहीं लगती और तुम्हारा परिवार भी खुश रहता।
सुषमा अपनी बेटी को समझाते हुए कहती है, तुम अपनी सास से माफी मांग लो और परिवार के साथ खुशी खुशी रहो, अच्छा अच्छा खाना बनाकर अपने परिवार को खिलाओ। अपनी माँ से बात करके पिंकी फोन रख देती है और सोचती है, माँ ने जो बात कही है वह सही ही है। वह जाकर अपने सास ससुर और पति से माफी मांगती है और फिर रसोई घर को संभालने लग जाती है। पिंकी की सास भी उसके अंदर आए इस बदलाव को देखकर बाकी के सारे घर के कामों के लिए वापस से नौकरों को लगा लेती है। अब घर में हंसी खुशी का माहौल था और पिंकी भी सबके साथ मिलजुल कर रहने लगती है। तो दोस्तों, यह थी आज की कहानी। मेरी राय में हमें अपनी बेटियों को राजकुमारी बनाने की बजाय उन्हें सक्षम बनाने की तरफ ध्यान देना चाहिए। घर के छोटे मोटे काम भी बच्चों को आने चाहिए। जो माँ अपनी बेटी को राजकुमारी बनाकर रखती है, उन्हें पानी का गिलास तक भी उठाने नहीं देती है। वह यह क्यों नहीं सोचती है कि वह खुद भी किसी की राजकुमारी रही थी, आज वह एक परिवार को संभाल रही है। कल को उसकी बेटी का भी अपना परिवार होगा, तो क्या उसे यह सब काम करने नहीं चाहिए? अपनी बेटियों को कामकाज भी सिखाए। घर के काम करने से कोई छोटा या बड़ा नहीं हो जाता है। जिंदगी में पैसे की अहमियत तो है, लेकिन पैसा जिंदगी में सब कुछ नहीं है। आज की बेटी कल एक घर की बहू, किसी बच्चे की माँ भी होगी। सोचकर देखिए तो अच्छा लगेगा। आपकी क्या राय है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।